My self is Murali Dhakad, मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक नया वीडियो। आज अपन पढ़ेंगे COMMUNITY HEALTH NURSING के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ यहाँ पे मैं लेके आया हूँ आपके लिए, जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए, पहला अपना एमसीक्यूज़ रहेगा, पहला एमसीक्यूज़ अपना है, पहला क्वेश्चन है, last case of smallpox was reported in the world. World के अंदर लास्ट केस कब रिपोर्टेड किया गया, मतलब कब डिटेक्ट किया गया था? तो इसका राइट आंसर जाएगा फ्रेंड्स 1977 को इसका राइट आंसर जाने वाला, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ इसके अंदर, तो एक थोड़ा सा मैं इसके बारे में बता दूँ आपको कि स्मॉल पॉक्स जो होता है ये कौन से वायरस के द्वारा फैलता है। ये फैलता है फ्रेंड्स वेरियोला वायरस के द्वारा। किसके द्वारा फैलता है? वेरियोला वायरस के द्वारा ये फैलता है, ठीक है। अब बात अगर करें अपन वेरियोला वायरस, तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है? इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है फ्रेंड्स 12 से लेके 14 दिन तक इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। कितना होता है? 12 से लेके 14 दिन तक इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है। अब बात आती है कि अपने इंडिया को कब स्मॉल पॉक्स फ्री कर लास्ट केस कब मिला था? 1977 में। तो वर्ल्ड को स्मॉल पॉक्स फ्री कब किया गया था? ये किया गया था 1980 में। कब किया गया था फ्रेंड्स? 1980 में वर्ल्ड को स्मॉल पॉक्स फ्री कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आ रहा है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि BCG vaccine is given to protect the child against. BCG vaccine child को दी जाती है किससे प्रोटेक्ट करने के लिए? तो इसको दी जाती है ट्यूबरक्लोसिस से प्रोटेक्ट करने के लिए। और ट्यूबरक्लोसिस का जो पॉजिटिव एजेंट होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई होता है। कौन सा होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई होता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपना बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आने वाला है, कौन सा क्वेश्चन है नेक्स्ट? किसमें? The diluent, diluent use for BCG. BCG को किसके अंदर डाइल्यूट किया जाता है? तो ये डाइल्यूट किया जाता है किसके अंदर? नॉर्मल सेलाइन के अंदर। किसके अंदर किया जाता है? नॉर्मल सेलाइन के अंदर। नॉर्मल सेलाइन के अंदर ही क्यों किया जाता है? क्योंकि जब वो डिस्टिल वाटर के अंदर अगर अपन इसको, अ, डाइल्यूट करते हैं तो इसके अंदर क्या होता है, ये इरिटेशन करता है। क्या करता है? इरिटेशन करता है। इसलिए अपन किसके अंदर डाइल्यूट करते हैं इसको? नॉर्मल सेलाइन के अंदर इसको डाइल्यूट करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा अपना फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है। इसके अंदर क्या है देखिए, the type of BCG vaccine is. BCG vaccine जो है कौन से टाइप की होती है? किल्ड होती है, ट्रिपल वैक्सीन होती है, लाइव वैक्सीन होती है, या फिर कंबाइंड वैक्सीन होती है। इसका राइट आंसर जाएगा अपना लाइव एटीन्यूटेड वैक्सीन होती है। कौन सी होती है? लाइव एटीन्यूटेड वैक्सीन होती है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, देखिए अपन यहाँ पे ओनली एमसीक्यूज पढ़ रहे हैं तो इस पर थोड़ा ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है। इसमें example of live vaccine, live vaccine के कौन कौन से एग्जाम्पल होते हैं? तो इसमें पहला एग्जाम्पल दे रखा अपना बीसीजी, दूसरा मीजल्स, तीसरा कोलेरा, चौथा है ए एंड बी। तो इसका राइट आंसर जाएगा ए एंड बी, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि बीसीजी वैक्सीन भी लाइव एटीन्यूटेड वैक्सीन होती है, जबकि मीजल्स वैक्सीन भी लाइव एटीन्यूटेड वैक्सीन होती है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट अगर ब-, बात करें अपन सिक्स नंबर के क्वेश्चन की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, तो सिक्स नंबर का क्वेश्चन है unused BCG vaccine should be discarded after the. अब देखो कुछ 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 बुक्स में दे रखा है तो अपने इसका राइट आंसर यहाँ पे आएगा at the end of, at the end of day, day के लास्ट में इसको डिस्कार्ड कर देना चाहिए। कुछ बुक्स में टू आवर भी इसका आंसर दे रखा, तो जो भी आपको सही लगे वो मान लीजिएगा, लेकिन इसका आंसर है कौन सा, at the end of day. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट अगर बात करूँ मैं किसका, सेवन्थ नंबर का क्वेश्चन अपना, the temperature required to store the BCG vaccine. BCG vaccine को स्टोर करने के लिए कितने टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो इसके लिए रिक्वायरमेंट पड़ती है friends two to eight degree centigrade temperature की यहाँ पे अपन को रिक्वायरमेंट पड़ती है। ठीक है, ताकि इसकी जो पोटेंट पोटेंशियलिटी मतलब कहने की मतलब है कि क्षमता जो होती है इसकी, इस क्षमता को मेंटेन करने के लिए कितने डिग्री पे अपन को रखना पड़ेगा, टू से एट डिग्री पे अपन को इसको रखना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है dose of BCG vaccine at the birth. At the birth जो बीसीजी की वैक्सीन होती है उसकी कितनी डोज अपन को इसको देनी पड़ती है, तो इसको अपन को देनी पड़ती है zero point zero five M L. At the at the birth अगर इसने पूछा, एट एट द बर्थ इसने पूछा तो अपन को आंसर क्या देना है, zero point zero five M L इसका आंसर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, what is the route of administration of BCG vaccine. BCG vaccine को किस रूट से अपन एडमिनिस्ट्रेट कर सकते हैं। देखिए तो इसका राइट आंसर जाने वाला कौन सा वाला, इंट्राडर्मल। अब मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में डिस्कस कर, करता हूँ, बताता हूँ कि इसका रूट क्या क्या है। देखिए बहुत सिंपल है, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ। इंट्राडर्मल जो होता है फिफ्टीन डिग्री पे लगाया जाता है। कितने डिग्री पे, फिफ्टीन डिग्री पे। ओरल रूट को, ओरल जो है उसको ओरल रूट से दिया जाता है, जबकि सबक्यूटेनियस जो होता है फोर्टी फाइव डिग्री पे, फोर्टी फाइव डिग्री पे इसको दिया लगाया जाता है, जबकि इंट्रामस्कुलर जो होता है सबको पता है कितने डिग्री पे लगाया जाता है, नाइन्टी डिग्री पे इसको लगाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं लास्ट क्वेश्चन है अपना, कौन सा क्वेश्चन है, polio vaccine is prepared from the. Polio vaccine जो होती है किससे प्रिपेयर्ड की जाती है, तो इसका राइट आंसर जाएगा लाइव एटेन्यूएटेड ऑर्गेनिज्म से यहाँ पे प्रिपेयर्ड की जाती है। थैंक यू फ्रेंड्स, आज अपना आप, आज अपने टेन एम सी क्यूज़ पढ़े, नेक्स्ट टेन एम सी क्यूज़ में नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा आपके लिए। और अगर आपको ये एम सी क्यूज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अगर अच्छे लगे हों तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि उनको आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम में उनको हेल्प हो सके और COMMUNITY HEALTH NURSING के मैं आगे और भी क्वेश्चन आपको लिए लेके आने वाला हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू अपने वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।